भरतपुर जिले के गोपालगढ़ थाना क्षेत्र के गांव सेहड़ूगर में पुरानी रंजिश को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया, जहां एक पक्ष द्वारा दूसरे पक्ष पर लाठी डंडों से मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। मिली जानकारी के अनुसार आपसी बच्चों की कहासुनी को लेकर विवाद चल रहा था, जिसके बाद पुरानी रंजिश को लेकर विवाद हुआ है, जहां गोपालगढ़ थाने में नूरदीन व हसन मोहम्मद ने 4 सितंबर को मामला दर्ज कराया है। मामले में बताया है कि अपने ट्रैक्टर को लेकर खेत को जोतने गए थे, जहां प्रार्थी के पुत्र कोल्हू वाले खेत जोतने के बाद दूसरे खेत को जोतने गए थे। तभी अज्जू पुत्र गौरी साजिद मुस्ताक काला उर्फ इस्ताक पुत्र अज्जू मिस्कीना पत्नी साजिद आयशा पत्नी इस्ताक व वारिसा पत्नी काला उर्फ इस्ताक बारिश पुत्र अज्जू निवासी सेहडूगर सभी लोग एक राय मशवरा करके मेरे पुत्र नूरदीन व हसन मोहम्मद व पुत्र पुत्र वधु नफीसा अरसीदा को जान से मारने की नीयत से घेर लिया। आगे बताया कि देखते क्या हो, इन्हें जान से खत्म कर दो। तभी साजिद ने जान से मारने की नीयत से नफीसा के ऊपर फायर किया, जो नफीसा के सीधे हाथ के अंगूठे में लगा है, जिसमें उनके चोट आई है। तभी आयशा व मिस्कीना ने लाठी डंडों से नफीसा के साथ मारपीट की, जिससे उसके शरीर में जगह जगह चोट आई है और सर में वारिशा ने लाठी मारी। नूर मोहम्मद के अज्जू ने लाठी मारी, जिससे उसका पैर टूट गया। मुस्ताक ने लाठी की होद से पेट पर वार किया, जिससे उनके पेट में चोट आई है। मुस्ताक ने हसन मोहम्मद को जान से मारने की नीयत से सर में फरसा मारा, जिससे उसका सिर फट गया और हसन मोहम्मद के मुंह से खून निकलने लगा। वह बेहोश होकर जमीन पर गिर गए और अरसीदा के साथ अज्जू व तसरुन ने लाठियों से मारपीट की, जिससे उसके पैर में चोट आई है। सभी लोगों ने मिलकर हमारे परिवार वालों के साथ बुरी तरह से मारपीट की है, यह बताया, जिससे प्रार्थी के सभी परिवार वाले गंभीर घायल हो गए। मारपीट की चीख पुकार सुनकर गांव के काफी लोग आ गए, जिन्होंने देखकर आरोपी के परिवार वालों को समझाकर मौके से छुड़वाया। गांव के लोगों ने पहुंचकर गोपालगढ़ थाने में घटना की सूचना दी। मौके पर थाने से पुलिस पहुंची और वहां से घायलों को सीकरी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां पर कुछ लोग गंभीर स्थिति होने के कारण अलवर के लिए रेफर कर दिए। मारपीट का वीडियो बनाया है, जिसमें स्पष्ट दिखाई दे रहा है और साजिद अवैध हथियार को घर से निकालकर लाए हैं। वहीं उनके पिता अज्जू महिला पर वीडियो में खुलेआम लाठी बरसाते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसका मामला गोपालगढ़ थाने में दर्ज किया है। गोपालगढ़ थाना अधिकारी राजवीर सिंह ने बताया है कि दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ मामला दर्ज कर दिया है, जबकि मारपीट के वीडियो मिल गए हैं, जिसमें एक पक्ष दूसरे पक्ष पर मारपीट करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर वीडियो में अवैध हथियार हैं तो आरोपियों के खिलाफ जल्द कार्रवाई की जाएगी और मामले की निष्पक्ष जांच कर कार्रवाई की जा रही है।